पार्लेमेंट का पाजवा वर्च और आखरी दिन है ये तूम का और इसमे किसने क्या किया किया किसने क्या नहीं किया अधेख मौदी में आपको इतने बताना चाहूंगी हम तो यह इस देश के यूए हैं हम तो सिर्फ качеulation पर ओस ने कितना अच्छा बैतर काम किया उसके ओपर यह ध्यान देकर आगे काम करते हैं कॉंग्रेस की सरकार में पचास वर्षों में सर सवापती जी एक मिनट सवापती जी इन्होंने ब्लैक पेपर निकाला है एक भी शब्द उसमें दस साल के हमारे मंत्रियों के खिलाफ नहीं है और मैं तो इतने ही बोल सकती हूँ कि जो आखडे हम देख रहे हैं कि पचास सालों में 75 एरपोर्ट कॉंग्रेस के कारेकार में 10 वर्षों में 74 रोड औन हाइवेज में 50 वर्षों में 98 हजार किलो मीटर और मोदी जी की सरकार में 50 हजार किलो मीटर के हाइवेज रेलवे कॉंग्रेस की सरकार में Modern Railway Station का नाम ये देश के युवाओ ने इस देश के लोगों ने कभी सुना ही नहीं जहाँ पे 400 वंदे भारत ट्रेन और अमरोद भारत स्टेशन और Modern Railway Station इसी तरह सर ये ब्रष्टाचार की बात कर रहे हैं यहां से बहुत चारा आवाज आ काम पर जब ये सरकार थी तो इनके राज्य में बैंक में जाने के लिए बड़े-बड़े सभी जैसे हमारे वितमंत्री मैडम ने कहां कि फोन पर ही लोन हो जाते थे फोन पर ही सभी को सब चीजें अवेलेबल हो जाती पर मैडम, nowadays people are scared to go to bank only if we do something corruption, so this government is not going to leave. जो मोदी जी की सरकार है कोई भी इस देश का एक रुपया भी कहीं लेके नहीं जा सकता इस तरीके की कारवाइ ये देश की सरकार हमारे मोदी जी कर रहे हैं. पार्लमेंट भी पिछले सौ वर्षों से जो पार्लमेंट में थे वो बिटिश कालीन पार्लमेंट में बैठते थे सर, हमारा सोबाग गया है, कि हम इस नए पार्लमेंट में भी मोदी जी की सरकार के टाइम पर ही ये पार्लमेंट में बैठे हैं, सर ये आदिवासियों की बात के लिए एजुकेशन के लिए 600 स्कूल एक लव्य स्कूल बनाएं सर ये उपलब्दी है मोधी जी सरकार की ये बोलते हैं वाइट और काला पेपर मैंने सभी कॉंग्रेसियों के हाथ में आज काले पेपर में लिखा हुआ देखा है और जिनों ने आज ये वाइट पेपर घु ये तो उसके लिए इनके कारेकाल में 380 मेडिकल कॉलेज बने थे जहां पे 10 वर्षों में 262 मेडिकल कॉलेज बने हैं सर एम्स इनके सरकार में 50 एमस बने थे हमारे ये सरकार ने हमारे मोधी जी की सरकार ने पिछले 10 वर्षों में 17 एमस बनाएं सर ये उपलब्दी है हमार सरकार की सर हमारे डॉक्टर बाबा सै बंबेट करकी इंदू मील की जगा पिछले कई वर्षों से महाराष्टर में हमारे मागा स्वर्गी हमारे सभी लोग चाहते थे इंदू मील की जगा ये बाबा सै बंबेट के नाम सर बहुत बड़ा समार्ग बने पर ये उसके लिए भी काम्याब नहीं हो सके, वो भी हमारी सरकार ने पिछले 10 वर्षों में, उनकी ये सब्चे बड़ी उपलब्दी है, सर आज 5 लाख उर्पया देकर हर गरीब की मेडिकल, उनकी हेल्थ विवस्ता देखने का काम भी हमारी ये सरकार कर रही है सर, IETs, 50 साल में सिरिफ 16, 10 वर्षों में साथ सर, PM आवाज योजना जो 14 से आज तक 4 करोड लोगों को, जिनको घर नहीं था, जिनका आज भी मटी के घरों में रहते थे, सर हम तो रूलर एरिया से आते हैं, ग्रामिन शेत्र से हैं, किसान रहते हैं, मजदू रहते हैं, वो शेत्र से आते हैं, जब उनके बास घर नहीं देखते थे, तो हमारी पीडा हमको ही पता है कि ग्राउन पे जा के कैसा हा है महलो में रहने वाला राजा, वो क्या जाने कि मटी के घर में रहना किसको बोलते हैं, सर वो जान रखी हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर जी ने ये काम किया है पिछले 10 वर्षों में मुझे दो Sir, it is very easy to tell. We should move on. I've just heard somebody saying, my colleague from this house, she said very simple. We just should not talk or we should not fight. कि catfight करके 2-2 में में करना है. We just should move on. No, sir. We cannot just move on because this country's youth, this country's work, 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 this country's work. Sir, it is just 2-3 minutes, sir. Two minutes. I'll just say. और जिसका Congress आज बात कर रही है, sir. ऐसी समाज से हम बिलॉंग करते हैं, उसको प्रेजिडेंट के पत्वे बिठाने वाली ये मूदी सरकार है, sir. सर, एसकी आदिवासी समाज को बिलॉंग करने वाली, हमारी मुर्मूर मेडम को भी, उस पत्वे बिठाने वाली येही सरकार है, sir. मैं आपको इतना ही सिरिव आखरी का बोलूंगी, sir. महाराश्टर से एक लास्ट मिनिट. सर, हनुमान चाली सा पे उद्दफ ठाकरे जी, हनुमान चाली सा पठन किया, तो उन्होंने जेल में डाला, sir, yes. और उन्होंने कई allegations, okay, I will not take sir ने, पर उन्होंने कई allegations लगाए, हमारे आदर्णिये देवेंद्र फंणवीच जी पर, कि वो बाबरी पे चड़े करके मजजित बाबरी तुटी, मुझे इतना उनसे पूछना है, कि जब 90 में और 92 में, जब कार सेवक वहाँ पर अपनी जान त्याग रहे थे, जान दे रहे थे, अपने धर्म के प्रचार, वो योगदान दे थे, sir, sir, last one minute, sir, last one minute, sir, last one minute, अपना योगदान दे रहे थे, तब उद्दव ठाकरे कौन से बिल में बैठे थे, उन्होंने ये बताना है, किसी के उपर अलज़ाफ लगाते समय, आपने ये याद रखना से ही, कि आज इस अमरित काल के अंदर, देश के 500 साल के कुशासन और 500 साल की लूट के बाद, ये सवभाग्य प्राप्त हुआ, 140 करोड लोगों को, कि समरित काल में राज्ये राम, राम राज्ये की सापना हुई, जिसमें धरम, स्वाभिमान, सम्रदी और सुरक्षा, तीनों की ग मुझे लगता है, जितने भी कार सेवक उने अपनी जान उस दोरान गवाई, जितने भी कार सेवक महा पर थे, उसमें कार सेवक हमारे, राज्य के देवेंदर फंडवी जी भी समय उस महा पर थे, उनका भी योगदान, और जितने भी कार सेवक है, उनको दिल से में प्रणा करना चाहूंगे क्योंकि इस देश के युवाओं के आखों में और जितने भी लोग उजिन आयोद्या में थे उनके आखों में आसू थे तो सभी को इतना ही कहूंगी च्री राम मंदिर और काकी शर्फ चाकी दिया अधिक जी मैं फिर दोराना चाहता हूं कि भारत के 500 साल के बनवास के बाद देश को अमरित काल में मोदी जी के नित्रतों में 140 करोड लोगों के सोभगे मिला 1526 से लेकर 1769 तक मुगलों ने देश को लूटा 1757 से 1947 अंग्रेजों ने लूटा